नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। आज की बड़ी खबर है, दिन भर के मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हैं इस एक वीडियो में। चार जून के बाद बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा, एनडीए में मचेगी खलबली, विस्तार से पूरी खबर। दिल्ली के आयकर विभाग की इमारत में लगी आग, उठे सवाल, आ गए चौथे चरण के बाद रुझान। जी हाँ, विपक्षी दल हमलावर हैं बीजेपी पर। rahul gandhi लगातार उठा रहे हैं नया मुद्दा बीजेपी बैकफुट पे। अगर आप भी मानते हैं इस बार के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन बढ़त हासिल कर रहा है, जीत सकता है, तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा be support India. Breaking news, जी हाँ, आप सभी को बताते चलें, चार जून को इंडिया गठबंधन की सरकार बनने के बाद नीतीश कुमार बीजेपी का साथ छोड़कर एनडीए गठबंधन से बाहर हो जाएँगे, ये बड़ा दावा किया गया। इसके साथ ही कहा गया कि एनडीए को एक बार ढाई सौ से नीचे आने दीजिए, फिर नीतीश कुमार और इनके सारे सहयोगी भी इनका साथ छोड़ देंगे। चार जून को यहाँ पे लगातार इंडिया गठबंधन के नेता दावा कर रहे हैं कि उनकी सरकार बनेगी, जिसके बाद आपको बताते चले, हाल ही में नीतीश कुमार का प्रधानमंत्री के साथ एक रोड शो का वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें नीतीश कुमार कमल चुनाव चिन्ह दिखाते नजर आ रहे थे। वहीं विपक्षी दल काफी हमलावर हुए थे और नीतीश कुमार की स्थिति को लेकर भी यहाँ पे तंज कसा गया था। अब कहा जा रहा है कि चार जून के बाद नीतीश कुमार खुद ब खुद एनडीए छोड़ देंगे। चार जून को नतीजे आने से पहले चार चरणों का यहाँ पे मतदान संपन्न हुआ, रुझान आने लगे हैं। दिल्ली में फिर आयकर विभाग की इमारत में लगी आग। इससे पहले गृह मंत्रालय के एक दफ्तर में आग लगी थी, कई यहाँ पे महत्वपूर्ण फाइलें जल के खाक हुई थी। एक अधिकारी की मौत की खबर भी आ रही है। जी हाँ, दिल्ली के आयकर विभाग में भीषण आग लग गई। दिल्ली के आईटीओ क्षेत्र स्थित आयकर विभाग की इमारत में ये आग लगी। इस घटना में एक अधिकारी की मौत हो गई, पुलिस ने यह जानकारी दी। वहीं आपको बताते चलें, विपक्षी दल लगातार सवाल उठ रहा है कि आखिर ऐसे कैसे आग लग सकती है इतने सुरक्षित इलाके में, वह भी सरकारी दफ्तरों में। स्पष्ट है, रुझान मिलने शुरू हो गए हैं, बीजेपी जान गई और यहाँ पे लगातार विपक्षी दल हमलावर हैं इस पूरे मामले को लेकर। एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, बीजेपी को लगा है तगड़ा झटका, प्रतापगढ़ से अपडेट है। राजा भैया ने भाजपा को दिया है बड़ा झटका। ठीक यहाँ पे मतदान से पहले समर्थन नहीं करने का किया ऐलान, बोले किसी भी पार्टी का समर्थन नहीं करेंगे, ये राजा भैया ने बड़ी बात कही। बताते चलें, बीजेपी प्रत्याशी ने राजा भैया से समर्थन मांगा था। राजा भैया से मिलने भी पहुँचे थे बीजेपी से विनोद सोनकर। कौशाम्बी से बीजेपी प्रत्याशी हैं विनोद सोनकर। केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान भी राजा भैया से मुलाकात कर चुके, लेकिन राजा भैया ने ऐन मौके पर स्पष्ट कह दिया, जनता स्वतंत्र है, जिसको चाहे वोट कर सकती है। ये यहाँ पे राजा भैया ने बड़ी बात कही है। वहीं दूसरी तरफ आपको बताते चलें, इंडिया गठबंधन की ताकत बढ़ती जा रही है।
विपक्षी गठबंधन इंडिया की तरफ़ से कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे, अरविंद केजरीवाल, अखिलेश यादव और सीताराम येचुरी यहाँ पे लखनऊ में एक संयुक्त प्रेस वार्ता करने वाले हैं। जी हाँ, संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी, बीजेपी पर रहेगा निशाना और यहाँ पे इंडिया गठबंधन के ये चार बड़े नेता इसमें शामिल होंगे। दूसरी तरफ़ वाराणसी से ताजा बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है। क्या वाराणसी में होंगे यहाँ पर 41 प्रत्याशी या फिर खारिज किए जाएँगे कुछ पर्चे? आप सभी को बताते चलें, वाराणसी में आखिरी दिन कुल 27 प्रत्याशियों ने नामांकन दर्ज किया। अब तक कुल 41 उम्मीदवारों ने पर्चा भरा है। वाराणसी से प्रधानमंत्री मोदी को टक्कर देने के लिए 40 उम्मीदवार मैदान में हैं। एक कांग्रेस से, एक बीएसपी, पाँच छोटी पार्टियों के उम्मीदवार हैं और बाकी सभी निर्दलीय उम्मीदवार हैं। जी हाँ, वाराणसी में आखिरी दिन ज़बरदस्त उत्साह देखा गया। 27 प्रत्याशियों ने यहाँ पे नामांकन किया और अब कुल संख्या प्रधानमंत्री को मिलाकर 41 हो गई है। 41 उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। rahul gandhi लगातार बीजेपी पर हमलावर हैं। बोले, नरेंद्र मोदी जो मुफ़्त अनाज बांटते हैं वह कांग्रेस पार्टी की ही योजना थी। rahul gandhi ने झांसी में एक संयुक्त रैली को संबोधित किया अखिलेश यादव के साथ। बोले, नरेंद्र मोदी मुफ़्त में अनाज अपने पास से नहीं बांटते हैं, वह आपके ही दिए गए टैक्स के पैसों से आपको अनाज बांटते हैं और असल में यह योजना कांग्रेस पार्टी की ही शुरू की गई योजना थी। वहीं आपको बताते चले, rahul gandhi ने यहाँ पे ज़िक्र किया कि कांग्रेस गरीब परिवार की महिलाओं को हर महीने आठ हजार पाँच सौ रुपए देगी। बीजेपी के पास ऐसी कोई स्कीम नहीं है। rahul gandhi बोले, कांग्रेस 25 लाख तक का स्वास्थ्य बीमा देगी और बीजेपी सिर्फ़ आयुष्मान कार्ड से 5 लाख तक का इलाज दे रही है, गरीबों को वह इलाज भी उपलब्ध नहीं करवा पा रही है। कांग्रेस 30 लाख सरकारी नौकरी देगी, बीजेपी का ऐसा कोई प्लान नहीं है, कोई वादा नहीं है। यहाँ पे लगातार बीजेपी घिरती जा रही है। कांग्रेस का जबरदस्त घोषणा पत्र जो कि आम जनता तक पहुँच रहा है, जिसके बाद जनता भी काफी उत्साहित दिख रही है कांग्रेस पार्टी को लेकर। तो वहीं रायबरेली में तमाम दिग्गज डटे हैं, दो पूर्व मुख्यमंत्री और एक डिप्टी सीएम। जी हां, कांग्रेस नेता सचिन पायलट भी रायबरेली में डटे हैं। रायबरेली में एक तरफा चुनाव है। पायलट ने कहा कि rahul gandhi यहां रिकॉर्ड मतों से जीतेंगे। भाजपा पूरी ताकत और संसाधन लगा रही है, सत्ता का दुरुपयोग हो रहा है। यहाँ सिंगल डबल दोनों इंजन लगे हैं, लेकिन कोई काम नहीं आ रहा। जाति धर्म से ऊपर उठकर यहाँ चुनाव है। रायबरेली के लोग rahul gandhi को आशीर्वाद देने के लिए उत्सुक हैं और वे भारी मतों से उन्हें जिताएँगे। ये यहाँ पे सचिन पायलट ने बड़ी बात कही है। देख सकते हैं प्रियंका गांधी अमेठी में एक दिन में अठारह अठारह नुक्कड़ सभाएँ कर रही हैं, लगातार स्मृति ईरानी को घेर रही हैं और स्मृति ईरानी की एक ना चल रही इस बार। जनता भी यहाँ पे कांग्रेस के पक्ष में अमेठी में दिखाई दे रही है।
जी हाँ, सीएम केजरीवाल लगातार ज़बरदस्त तरीके से चुनाव प्रचार कर रहे हैं, रोड शो, रैलियाँ और सभाएँ। इसी क्रम में हरियाणा में इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार के लिए एक रोड शो किया सीएम केजरीवाल ने। इस दौरान बीजेपी एनडीए पे ज़बरदस्त तरीके से मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हमलावर नज़र आए। सीएम केजरीवाल ने कहा कि एनडीए वाले कह रहे थे 400 पार, लेकिन 230 से ज़्यादा इनकी सीटें नहीं आने वाली हैं। ये अरविंद केजरीवाल ने बीजेपी का नया आंकड़ा बता दिया कि 230 से ज़्यादा ये सीटें इस बार नहीं पाएँगे और सत्ता से इनकी विदाई तय है। चुनाव आयोग ने भेजा सियासी दलों के अध्यक्षों को नोटिस, टीएमसी बोली यह है मोदी का आचार संहिता। पाँचवें चरण की वोटिंग से पहले निर्वाचन आयोग यहाँ पे लगातार सवालों के घेरे में है। निर्वाचन आयोग ने राजनीतिक दलों के नेताओं से अपील की कि वह राजनीतिक दलों के शीर्ष नेताओं से उम्मीद करता है कि वह चुनाव अभियान के दौरान बातचीत के अच्छे उदाहरण पेश करें, साथ ही वह अपने बयानों से समाज के नाजुक ताने बाने को खराब ना करें। यहाँ पर बीजेपी नेताओं पर कोई कार्रवाई ना कर कर एक साथ सभी राजनीतिक पार्टियों के अध्यक्षों को पत्र लिखता है चुनाव आयोग। टीएमसी ने कहा, देखिए ये है मोदी के चुनाव आयोग और इनकी आचार संहिता। चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर सवाल उठ रहे हैं। चुनाव आयोग बीजेपी नेताओं पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहा, जिसके बाद यहाँ पे लगातार विपक्षी दल हमलावर हैं। एक तरफ मुख्यमंत्री केजरीवाल का दावा 230 से ज्यादा सीटें बीजेपी नहीं जीतेगी, वहीं आपको बताते चलें सीएम ममता बनर्जी का बड़ा दावा, इंडिया गठबंधन की सीटें बता दी अनुमानित कितनी आ सकती हैं, 315 सीटें जीत रहा इंडिया गठबंधन। ममता बनर्जी की भविष्यवाणी। जी हाँ, सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि अब तक जो नंबर मिले उसके आधार पर मैं कह सकती हूं कि बीजेपी को 190 से एक सीटें मिलेंगी, जबकि इंडिया गठबंधन 315 सीटें स्पष्ट जीत रहा है। ये आज की सभी बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार जो सामने निकल के आए आप तक पहुंचाई इस एक वीडियो में। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।